हे दोस्तों कैसे हैं आप सब आज मैं आप सब के लिए फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ पनीर शिमला मिर्च की सबजी जो बहुत ही आउडिनेरी मसालों में बहुत ही जटपट से बनके तयार हो जाती है और खाने में तो ये बहुत ही ज़ादा स्वादिश्ट लग सकते हैं छे से साथ के लिए लहसुनकी और एक इंच अद्रक का टुकड़ा इसे भी मैंने लंबा-लंबा चौप कर लिया है साथ में लेंगे हम दो मीडियम साइज का प्याज एक मीडियम साइज का टमाटर और एक शिमला मिर्च और एक हरी मिर्च और इन सभी को मैंने अब इसमें हम चौप की हुए लैसुन और अद्रक देदेंगे लैसुन और अद्रक थोड़े जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसमें देंगे हमारे चौप की हुए प्यास प्यास को अच्छे से चला लेंगे और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे प्यास जब थोड़े भुन जाए तब इसमें देंगे हम आधी छोटी चमच हल्दी आधी छोटी चमच जीरा काली मिर्च का पाउडर एक छोटी चमच धनिया पाउडर और एक छोटी चमच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और अब हम इसमें देंगे चौप की हुए टमाटर और हरी मिर्च इन सभी को मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें देंगे स्वाद अनुसार नमक अब हम इसमें चौप की हुए शिमला मिर्शी दे देंगे और पनीर और एक छोटा पैकेट मैगी मसाला का इन सभी मसालों को आपस में अच्छे से मिला लेंगे और धीमी आजपर ढगकर दो मिनिट पकने देंगे तो देखिए सबजी अब बिल्कुल पक गई है इसमें हमने जरा भी पानी आड़ नहीं किया है और ये कितनी सुन्दर दिख रही है तो अब हम इसमें आड़ कर लेंगे एक चमच दूद की मिलाई इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये सर्व करने के लिए अब बिल्कुल रेडी है तो देखा आपने पनीर शिमला मिर्श की ये सबजी कितनी जंदी बन के तयार हो गई ये कितनी रंग भी रंगी और कितनी लाजवाब दिख रही है ये खाने में भी बहुत ही लाजवाब लगेगी इसे एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ जरूर शेर कीजिएगा वीडियो पसंद आये तो एक लाइक जरूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक यू सो मच